और ट्यूशन्स क्या होती हैं ट्यूशन्स को लफ्स कहता हूँ बेसाखी समझते हैं बेसाखी ट्यूशन्स बेसाखी होती है मुझे याद मैं क्लास सेवद्स में था जब स्कूल में पढ़ता था तो मेरी टांग का फ्रैक्चर हो गया तो मुझे प्लास्टर बंदा और मैं दो महीने तक वो बेसाखी जो नहीं हो थी सपोर्ट की मदद से चल रहा था तो लेकिन जब मेरी टांग सही हो गई तो डॉक्टर ने कहा भी अब आप इसे छोड़ दीजे लेकिन मेरी आदत हो गई थी उस सपोर्ट की मदद से चलने की तो मुझे लगा कि अगर मैं सपोर्ट हटा देंगे तो मैं गिर जाओंगा तो डॉक्टर ने कहा कि नहीं आप इसे हटा दें और आप नहीं गिरेंगे और मैंने कहा नहीं मैं गिर जाओंगा तो मुझे अच्छी तरह याद है जब मेरा प्लास्टर खोल दिया था तो यहां नाजबाद में ओशा वो एयो क्लेने के उसके डॉक्टर शाह साब होते थ तो उन्होंने मुट से कहा मेरा हाथ उन्होंने पकड़ा और उन्होंने कहा कि आप चलें कदम बढ़ाएं मैंने नहीं कदम बढ़ाया उन्होंने का फिर उन्होंने मेरा हाथ छोड़ दिया और मुझे लगा मैं गिर जाओंगा लेकिन मैं नहीं गिरा और मैंने पहला कदम डरते डरते ले लिया कि उनकर कई महीने मेरे टांग पर प्लास्टर रहा था तो मैं इस बात को करने का मकसद यह है कि अगर किसी बच्चे को ट्यूशन जो है ना अगर किसी बच्चे को वाकितन जरूरत है तो एक मुगतसर पीरियट के लिए रूकी जा सकती है लेगन एक हो गाई है कि वो बगए ट्यूशन के खुद से कुछ सीख सकता है यह confidence उसका खतम हो जाएगा खुद से दो कदम नहीं चल सकेगा जब हम स्कूलों में थे तो ट्यूशने स्टार्ट होती थी साथवी आठवी या दसवी क्लास से नमी दसवी क्लास से उससे पहले ट्यूशन का कोई concept नहीं था जब हम स्कूलों जादा पुरानी बात नहीं मैं को इतना बुड़ा आदमी नहीं हूँ लेकिन हमारे साल नहीं होती इस वक्त बच्चों को ट्यूशन कौन सी उमर से चुरू हो रही है इस वक्त तो हमारा बस चले तो नर्स के हाथ से बच्चा जिस वत पैदा हो ना तो ट्यूशन के टीचर को दे दिया जाए इस बच्चे को मा की नहीं ट्यूटर की ज़बरत है तुम ले लो बिल्कुल वहां से शुरू कर दें आप अस्पताल में ही ट्यूशन का बोर्ड लगा दें यह हमारा बस नहीं चल रहा है कि हम ठूसे जा रहे हैं